मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम या प्रबंध सूचना प्रणाली। आज हम बीकॉम थर्ड ईयर के मैनेजमेंट अकाउंटिंग पेपर के अंतर्गत मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। आधुनिक व्यावसायिक संगठनों की बढ़ती हुई जटिल जटिलताओं ने प्रबंधकों को योजनाएँ बनाने, नीतियों को क्रियान्वित करने, संगठन की विभिन्न गतिविधियों पर नियंत्रण रखने और विभिन्न एक्सपांशन प्लान्स बनाने के संबंध में निर्णय लेने हेतु समय-समय पर उचित सूचनाओं की आवश्यकता होती है। सूचना से तात्पर्य किसी विशेष प्रयोजन हेतु समंकों के मूल्यांकन से है। जैसे लेखा विभाग द्वारा डेटा कलेक्शन करके किसी विशेष प्रयोजन हेतु विश्लेषण एवं मूल्यांकन कर लेने पर ऐसे डेटा इंफॉर्मेशन बन जाते हैं। उदाहरण के रूप में ग्राहकों के इनवॉइस केवल डेटा है, परंतु इन डेटा के आधार पर स्टॉक एनालिसिस, सेल्स एनालिसिस अगर किया जाए तो ये इंफॉर्मेशन है। इन इंफॉर्मेशंस को प्रबंध के विभिन्न स्तरों पर पहुँचाने के लिए एक उचित प्रणाली की आवश्यकता होती है, जो कि प्रबंध सूचना प्रणाली या रिपोर्ट के द्वारा ही संभव हो सकती है। इसका अभिप्राय यह है कि प्रबंध सूचना प्रणाली अथवा प्रतिवेदन प्रबंध लेखांकन के यानी मैनेजमेंट अकाउंटिंग के बहुत इम्पोर्टेंट टूल है। छोटे व्यवसाय में तो व्यवसाय का स्वामी मौखिक रूप से व्यवसाय के संबंध में जानकारी प्राप्त कर लेता है, परंतु बड़े व्यवसाय में संगठन की जटिलताओं के कारण यह कार्य उचित मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम या रिपोर्ट के द्वारा ही संभव हो सकता है। प्रबंध सूचना प्रणाली संचार की वह प्रक्रिया है जिसमें सूचनाओं को एकत्रित कर व्यवस्थित रूप से रखा जाता है तथा संस्था के नियोजन, संचालन एवं निर्णय से संबंधित निर्णय लेने हेतु उन्हें पुनः उपलब्ध करवाया जाता है। आईसीडब्ल्यूए ने इसकी परिभाषा इस प्रकार दी है, संचार की वह प्र, प्रणाली जिसमें परिभाषित सम्मंकों को उन लोगों की सहायता पहुँचाने के लिए जो साधनों का उपयोग करने के लिए उत्तरदायी है, संकलित, परिनिर्मित एवं संप्रेषित किया जाता है। According to ICWA London, a system in which defined data are collected, processed and communicated to assist those responsible for the use of resources. इसी तरीके से हिंगोरानी रामानाथन एवं ग्रेवल ने भी प्रबंध सूचना प्रणाली का को परिभाषित किया है। प्रबंध सूचना प्रणाली प्रत्येक प्रबंधक को सभी सम्मंकों तथा केवल उन सम्मंकों को उपलब्ध कराने की संगठित विधि है जिसकी उसे अपने निर्णय लेने हेतु आवश्यकता होती है तथा जिस समय एवं रूप में उसे अपने कार्य को समझने एवं संपादित करने की आवश्यकता होती है। इस प्रकार प्रबंध सूचना प्रणाली में प्रबंध के विशेष उद्देश्य की पूर्ति हेतु समंक एकत्रित किए जाते हैं और उन्हें काट छाट या जोड़ तोड़ करके सूक्ष्म एवं संकलित किया जाता है और उन्हें संबंधित अधिकारियों को उचित समय पर उपलब्ध कराया जाता है। प्राय इन सूचनाओं को दस्तावेज, विवरण तथा प्रतिवेदन के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। प्रबंध सूचना प्रणाली की आवश्यकता एवं महत्व, Need and importance of management information system. प्रबंध सूचना प्रणाली की आवश्यकता इसकी उपस्थिति की तुलना में अनुपस्थिति में ज़्यादा महसूस होती है। प्रबंध सूचना प्रणाली में असफलता के संकेतों के कारण इसको लागू करना आव, ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। जब संगठन अपने दायित्वों का निर्वाह करने में अयोग्य हो, जब निर्णय में विलंब या गलत निर्णय हो, निर्णय में ढीलापन हो जिससे क्षय, हानियाँ तथा अकुशलताएँ हो रही हो।
ऐसी अवस्था में एक अच्छी सूचना प्रणाली का प्रबंधकों के लिए वही महत्व है जो एक व्यक्ति के लिए रक्त संचार का है। जिस प्रकार एक व्यक्ति को स्वस्थ रहने के लिए नियमित रक्त संचार की आवश्यकता होती है, रक्त संचार में अवरोध होने पर स्वास्थ्य में गड़बड़ी हो जाती है और रक्त के बंद होने पर उसकी मृत्यु हो जाती है। उसी प्रकार व्यवसाय के सुचारू संचालन हेतु नियमित सूचनाओं का संवहन होते रहना आवश्यक है। एक सुगठित सूचना प्रणाली प्रबंधकों को नीति निर्धारण, निर्णयन एवं नियंत्रण आदि में सहायक होती है। इस प्रकार एक प्रबंध सूचना प्रणाली की आवश्यकता इन कारणों से होती है। सुचारू संचालन, व्यवसाय के सुचारू संचालन हेतु प्रबंधकों को समय समय पर उचित सूचना की आवश्यकता होती है। नियोजन, प्रत्येक व्यवसाय द्वारा अल्पकालीन एवं दीर्घकालीन योजनाएँ तैयार की जाती है और इस हेतु उसे उचित सूचनाओं की आवश्यकता होती है। समन्वय, व्यवसाय के सुचारू संचालन तथा लक्ष्य प्राप्ति हेतु उसकी विभिन्न क्रियाओं तथा प्रबंध के स्तरों में पर्याप्त तालमेल होना आवश्यक है। नियंत्रण, व्यावसायिक लक्ष्य की प्राप्ति हेतु उसकी विभिन्न क्रियाओं जैसे क्रय, विक्रय, उत्पादन, विपणन आदि पर नियंत्रण आवश्यक है। कार्य मूल्यांकन, व्यवसाय की विभिन्न योजनाओं एवं कार्यकलापों के मूल्यांकन में एक अच्छी सूचना प्रणाली सहायक सिद्ध होती है। प्रबंध सूचना प्रणाली का संस्थापन या installation of management information system. प्रत्येक व्यावसायिक संस्थान के कुशलतापूर्वक संचालन हेतु नियमित रूप से आवश्यक सूचनाएँ प्राप्त होना नितांत आवश्यक है और यह तभी संभव है जब व्यवसाय में एक सुस्थापित सूचना प्रणाली विद्यमान हो। ऐसी आदर्श प्रबंध सूचना प्रणाली के संस्थापन के लिए आवश्यक कदम इस प्रकार है।
नंबर वन, सूचनाओं संबंधी वास्तविक आवश्यकताओं का अनुमान लगाना। किसी भी व्यवसाय में एक आदर्श प्रबंध सूचना प्रणाली के संस्थापन का प्रथम चरण सूचनाओं संबंधी प्रबंध के विभिन्न स्तरों की एवं कुछ बाह्य पक्षकारों जैसे सरकार, ग्राहक, पूर्तिकर्ता, श्रम संघ आदि की उन आवश्यकताओं का निर्धारण, अध्ययन एवं विश्लेषण करना है जिनके आधार पर प्रबंध सूचना प्रणाली की संरचना की जाती है। सूचनाओं संबंधी ये आवश्यकताएँ उस संस्था के आकार, वित्तीय स्थिति, तकनीकी प्रगति, सरकारी नीतियाँ, व्यवसाय की प्रकृति आदि विभिन्न घटन घटकों से प्रभावित होती है, जिनका अनुमान इस प्रकार लगा सकते हैं। सूचनाएँ प्रयोग करने वाले प्रत्येक प्रबंधक से इस प्रकार का विवरण भरवा लिया जाए या सूचनाओं का प्रयोग करने वाला प्रत्येक प्रबंध ये बताए कि प्रबंधकीय निर्णय के दौरान उसे क्या-क्या करना है ताकि उसे किस प्रकार की सूचनाओं की आवश्यकता होगी, यह जानकारी मिल सके। दूसरा, प्रबंध सूचना प्रणाली के उद्देश्यों का निर्धारण। प्रबंध सूचना प्रणाली के उन उद्देश्यों को का निर्धारण जिनके आधार पर इस प्रणाली की संरचना की जाती है, लगाना होता है। यहाँ यह महत्वपूर्ण है कि प्रबंध के प्रत्येक स्तर के लिए उद्देश्य प्रत्यक्ष रूप से निर्धारित किए जाएं, जैसे सूचना प्राप्त करने वाला अमुक प्रबंधक चाही गई उन सूचनाओं को प्राप्त करने के बाद क्या उपयोग करेगा, अर्थात किन उद्देश्यों से उसे उन सूचनाओं की आवश्यकता है। तीसरा, सूचनाओं के स्रोत का निर्धारण। सूचनाओं की आवश्यकता एवं प्रबंध सूचना प्रणाली के उद्देश्यों का निर्धारण कर लेने के पश्चात उन सूचनाओं के स्रोतों का आंकलन किया जाता है। प्रबंधकीय सूचनाएँ आंतरिक एवं बाह्य दोनों प्रकार के स्रोतों से प्राप्त की जाती है। आंतरिक स्रोतों में वित्तीय एवं लागत लेखों संबंधी दस्तावेज तथा सांख्यिकीय सूचनाएँ सम्मिलित होती है, जबकि बाह्य स्रोतों में निजी एवं सरकारी सांख्यिकी प्रकाशन शामिल किए जाते हैं। सूचनाओं के स्रोतों का निर्धारण करने हेतु फ्लो चार्ट्स का भी प्रयोग किया जा सकता है।
चौथा, सूचनाओं के संकलन एवं विधियन की विधि का निर्धारण। सूचनाओं के स्रोतों का निर्धारण कर लेने के पश्चात यह निर्धारण करना अति आवश्यक है कि सूचनाओं का संकलन किस प्रारूप में किया जाए ताकि उस प्रारूप से सूचनाओं के स्रोत, आवृत्ति, मात्रा एवं सम्मंक आदि की संपूर्ण जानकारी मिल सके। सूचनाओं के संकलन के पश्चात सूचनाओं का विधियन किस प्रकार किया जाएगा, इसकी भी पूर्व योजना निर्धारित करनी आवश्यक है। जहाँ कंप्यूटर्स या अन्य लेखांकन मशीनों का प्रयोग होता है, वहाँ प्राप्त सूचनाओं को मशीनों से प्रयोग हेतु आवश्यक रूप से में परिवर्तित करना होगा। सूचनाएँ देने की विधि एवं प्रारूप का निर्धारण। सूचनाओं के संकलन एवं विधियन के पश्चात नेक्स्ट स्टेप यह निर्धारित करना है कि इन सूचनाओं को कब, किसको, कितनी बार और किस प्रारूप में देना है। यहाँ यह विशेष महत्वपूर्ण है कि सूचनाओं का निर्गमन रिपोर्ट, चार्ट या विवरण पत्र के माध्यम से हो सकता है अथवा मौखिक रूप में ही हो सकता है। लागत लाभ विश्लेषण, कॉस्ट प्रॉफिट एनालिसिस। प्रबंध सूचना प्रणाली के संस्थापन के क्रियान्वयन के पश्चात सूचना प्रणाली की लागतों का निर्धारण करके उससे होने वाले लाभों का अनुमान लगाया जाना चाहिए। इससे सूचना प्रणाली के क्रियान्वयन के पश्चात उसका मूल्यांकन करने में सुविधा रहेगी। यहाँ सूचना प्रणाली की लागत प्रारंभ करने से लेकर क्रियान्वयन तथा इसके बाद मूल्यांकन के खर्चों को शामिल किया जाता है। इन लागतों की तुलना वर्तमान व्यवस्था की लागत, बार-बार होने वाले खर्चों में बचत या अन्य काउंटेबल या नॉन काउंटेबल प्रॉफिट से करनी चाहिए। मूल्यांकन। प्रबंध सूचना प्रणाली के अंतिम चरण के रूप में इस प्रणाली के क्रियान्वयन के कुछ समय पश्चात, जो कि तीन से छः महीने हो सकता है, यह जाँच कर लेनी चाहिए कि यह सूचना प्रणाली उपयोग करने वालों की आवश्यकता पूरी कर रही है अथवा नहीं, और इस पद्धति के लाभ इसकी लागत से अधिक हैं अथवा नहीं। इस प्रकार के मूल्यांकन के पश्चात प्रबंधक इस प्रणाली को जारी रखने या समाप्त करने के संबंध में उचित निर्णय ले सकते हैं या इसको और अधिक प्रभावी बनाने के संबंध में आवश्यक कदम उठा सकते हैं।
प्रबंध सूचना प्रणाली की विशेषताएँ अथवा सिद्धांत, कैरेक्टरिस्टिक्स और principles of management information system. किसी सूचना प्रणाली का ऐसा प्रारूप निर्धारित करना कठिन है जो सभी प्रकार के व्यावसायिक संगठनों के लिए उचित हो। प्रत्येक व्यवसाय की अपना अपना नेचर होता है और अपना वर्किंग स्टाइल होता है। अतः सूचना प्रणाली ऐसी होनी चाहिए जो कि व्यवसाय की आवश्यकताओं के अनुरूप परिवर्तित की जा सके। व्यवसाय में एक उत्तम सूचना प्रणाली में जो विशेषताएँ होनी चाहिए या जो सूचना प्रणाली को इंस्टॉल करते वक्त सिद्धांत अपनाने चाहिए, वो कुछ इस प्रकार हैं। शीघ्रता या प्रॉम्प्टनेस, सूचना प्रणाली का संगठन इस प्रकार होना चाहिए जो कि संबंधित अधिकारियों को सूचनाएँ समय पर भेज सके। सूचनाएँ यदि समय पर नहीं भेजी जाएगी तो वो यूजलेस हो जाएगी, क्योंकि तब तक व्यवसाय की परिस्थितियों में बदलाव आ जाएगा और सूचनाओं का उपयोग नहीं रहेगा। सरलता या सिंप्लिसिटी, सूचनाओं का प्रेजेंटेशन बहुत सिंपल होना चाहिए जिसे उन्हें आसानी से समझ सके और बिना किसी इल्यूज़न के उचित एवं सही उनका मीनिंग निकाला जा सके, जो यानी सूचनाएँ सरल होनी चाहिए। एकीकृत या इंटीग्रेटेड सूचना प्रणाली का निर्माण इस प्रकार किया जाना चाहिए जिससे उत्पादन, प्रशासन, विपणन, वित्त इत्यादि क्षेत्र की सूचनाओं को संयुक्त तथा समन्वित रूप में प्रस्तुत किया जा सके, अर्थात जिसका एक पूर्ण चित्र प्राप्त हो। साथ ही सूचनाएँ पूर्ण होनी चाहिए जिससे कि उचित निर्णय लिए जा सकें। प्रासंगिकता या रिलीवेंस, संवहन की जाने वाली सूचना प्रबंधक के उत्तरदायित्व एवं अधिकारों से संबद्ध होनी चाहिए तथा सूचनाओं का संवहन उत्तरदायित्व के स्तर से उस स्तर की ओर होना चाहिए जहां निर्णय लिए जा सके। संक्षिप्त या समराइज्ड, संवहन की जाने वाली सूचनाओं का स्पष्ट होने के साथ साथ संक्षिप्त होना भी आवश्यक है, जिससे अधिक से अधिक जानकारी एक ही प्रतिवेदन से दी जा सके। इससे प्रबंधकों के समय एवं श्रम में बचत होती है तथा वे शीघ्र निर्णय ले सकते हैं। सूचनाओं को संक्षिप्त रूप में भेजने हेतु चार्ट, ग्राफ, चित्र इत्यादि का प्रयोग किया जा सकता है। लोचशीलता या फ्लेक्सिबिलिटी, सूचना प्रणाली में पर्याप्त लोचशीलता होनी चाहिए, जिससे प्रयोगकर्ता की आवश्यकता अनुसार उसमें परिवर्तन किए जा सकें। उपयोगिता या यूटिलिटी, सूचना प्रणाली में वे ही सूचनाएँ संकलित की जानी चाहिए जिनकी उपयोगिता हो। सूचनाओं के संकलन व संवहन में काफ़ी अधिक धन व्यय करना होता है, अतः उन सूचनाओं का उपयोग न होना समस्त व्ययों पर या बहुत खर्चीला होगा। मितव्ययिता या इकोनॉमी, सूचना एक साधन है, इसके संकलन, संवहन इत्यादि पर व्यय करना होता है, अतः सूचना प्रणाली इस प्रकार होनी चाहिए जिससे सूचनाओं का संचयन, विधयन एवं प्रस्तुतिकरण की लागत न्यूनतम हो। विश्वसनीयता एवं शुद्धता या रिलायबिलिटी एंड एक्यूरेसी, सूचना प्रणाली यथासंभव शुद्ध एवं विश्वसनीय होनी चाहिए, जिससे इसके आधार पर लिए गए निर्णयों को प्रभावी रूप से लागू किया जा सके। तुलनात्मकता या कंपेरेबिलिटी, सूचनाएँ ऐसी होनी चाहिए जिससे इनकी तुलना पिछले वर्ष के निष्पादन समंकों या पूर्व निर्धारित बजट से करके आवश्यक निष्कर्ष निकाले जा सकें। मूल्यांकन या इवैल्यूएशन, सूचना प्रणाली में ऐसी कार्यविधि को शामिल करना चाहिए जिससे सूचनाओं का परिणाम एवं गुणात्मक मूल्यांकन संभव हो सके। एकरूपता या कंसिस्टेंसी, सूचना प्रणाली द्वारा संवहन की जाने वाली सूचनाओं में समानता हो, अर्थात उन्हें प्रस्तुत करने की विधि, पैमाने एवं समयांतर में जहाँ तक संभव हो एकरूपता होनी चाहिए। समानता होने पर ही तुलनात्मक अध्ययन कर कोई निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। धन्यवाद।